नमस्कार दोस्तों HEC ने एक बार फिर से अपनी उपयोगिता सिद्ध करते हुए झारखंड को इस कोरोना वैश्विक आपदा से लड़ाई हेतु एक औजार दिया है, जिसका नाम है सैनिटाइजिंग चैम्बर। HEC ने इसे स्क्रैप से बनाया है और वो भी मात्र दो दिनों में। चलिए जानते हैं विस्तार से इसके बारे में। लॉकडाउन के दौरान HEC ने मात्र दो दिन में सैनिटाइजिंग चैम्बर अर्थात कीटाणुनाशक कक्ष का निर्माण किया है। HEC प्रबंधन के निर्देशन में आठ कर्मचारियों ने मिलकर काफी कम लागत में scrap steel, propeller fan, copper tube, scrap sheet व एंगल से इसे तैयार किया है। एचएमबीपी गेट के सामने शुक्रवार को इसका उद्घाटन हुआ। मौके पर कंपनी के मार्केटिंग व प्रोडक्शन डायरेक्टर राणा चक्रवर्ती ने बताया कि झारखंड में यह पहला सैनिटाइजिंग चैम्बर है। जल्द ही पाँच और चैम्बर बनाए जाएँगे। फिलहाल इन्हें प्लांट के अंदर लगाया जाएगा। उन्होंने कहा कि अभी नागपुर की पब्लिक सेक्टर कंपनी एमओआईएल से चौदह सैनिटाइजिंग चैम्बर की मांग आई है, लेकिन पहले राज्य की जरूरत पूरी करेंगे। कोरोना जैसे खतरनाक वायरस का प्रसार रोकने में सैनिटाइजिंग चैम्बर काफी कारगर साबित हो सकता है। इसके अंदर से गुजरने वाला व्यक्ति पूरी तरह सैनिटाइज हो जाता है। यदि किसी के शरीर पर वायरस है तो भी वह चैम्बर में लगे पंखे और सैनिटाइजर के स्प्रे से नष्ट हो जाएगा। इसे बनाने में अस्सी हजार रुपए की लागत आई और HEC कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत एक सैनिटाइजिंग चैम्बर रिम्स में तथा एक प्रोजेक्ट भवन में लगाएगा। इसके अलावा भी झारखंड में जहां-जहां जरूरत होगी HEC इस सैनिटाइजिंग चैम्बर को लगाएगा। धन्यवाद।